हाई आज की एपीसोड में वाइल काट एंट्रीज हुई यानि के नेहा बसीन राकिश बपट खर के अंदर आ गए और शमीता शैटी की तो आज दिवाली तो थी इद भी हो गई और क्योंकि एक टिकेट में दो मज़े मिल गए उनको और वो गोरीला बनके अंदर आए और जि देख भी लिए वो समझे भाई ये विग जी आए तो इतना उसने ध्यान नहीं दिया लेकिन जब नेहा आई तो नेहा की तरफ भागे और ये पीछे से तो ये बड़ा अच्छा सा भी लगा कि वो इस तरह से एंटर हो गए एनिवेज नेहा आई घर में उन्होंने आते ही क करन को बोला के मुँपे बात करो करन का मुँठा कूँ बना है इस तरह की बातें और जया मतलब प्षजी यह के वह अच्छा है लेकिन तुमाइए लिए अच्छा नहीं इस टाइब से उन्होंने बोला और जो है नेहा ने जो है ना प्रतीक से मतलब हाथ जरूर मिले ले CP लेकिन गले नहीं लगाया अब आप तो गले तुम प्ढ़ी नहीं सकते हो तो नयाने बड़ी अच्छी बात मतलब इग्नोर किया थोड़ा उसको से बोला कि तो मुझसे बात नहीं करो मैं जब तुम्हें कुछ बोलनी रही हूं निशान से बाते कर रही थी उन लोगों को बताया अभी के वह तीनों अच्छे दिख रहे हैं थोड़ा मतलब ऐस हो रहे हो जादा बात करना चाहता वह था उसे तो नहीं पता है बाहर क्या हुआ है किसने क्या किया है उसकी फैमिली ने क्या बोला है या उसके फैंस ने क्या किया उसे तो कुछ नहीं पता है कि यह लड़की क्या बुगत के अंदर गई है तो तो वह जो है और यह समझ नह नहीं थी और उन्होंने उनसे बात नहीं की और निशान ने भी बोला के भाई शांत हो जाओ एनीवेज बाद में जरूर हमें दिखा पहले तो यह घर में सब इसी बाते बार से आ हैं तो सभी जानना चाहेंगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है और छेर चार चल ली थी शम कि उनकी बाते हुई और नहे तो करन को मतलब तंगी कर रहे थी कि भाइ मंस वर् phonesकुश नहीं और करन ने सही बोला कि मैं यूज को जानता हूं जितना वैसे मैं खोश हूं लेकिन अपको इतना जानता नहीं ऊभी शॉल को रिष्टा बनाने का वे अरे बहुत बात की उन्हों न मांधों के प्रति को कुछ बोला और पती मांधote आता बात में जो है ना नेहाद दिखी प्रतीक से बिल्कुल ओपिनली बात करती हुई और उन्होंने प्रतीक को बताया कि क मेरा जो सुनना चाते हैं तो तुणार बहुत आर्टिकल पड़े और तुमारे लोगों की तरफ से मुझे कोई ऐसी मतलब उन्होंने रोका भी नहीं वो ट्रोलिंग वगारा को और वो जबके फर्स्ट वीक में आई थी उसको सपोर्ट करने वो एक आर्टिस्ट है ये समझना चाहिए आपका फैन है आपका कंटेस्टेंस है आपका फेवरेट है लेकिन वो भी एक नाम होता और ये चैनल ही ले यह उगार फैने करता था और नहाने उससारी बातें उन्हें बोलिए वो तरफ सारी बातें उन्हें प्रतीक हैं और उन्हों ने साफ बोला सब्सक्राइब और उन्हें और उनकी आप मैं वह टॉलेरेड नहीं करूंगी मेरे मतलब 20 साल के कैरियर में मुझे इतनी है उसको 20 साल की जो उनकी कैरियर है उसमें सुनना पड़ा और सही बात है ऐसा नहीं तक एक ताली बज रही थी ताली दोनों हातों से बज रही थी पूरा पूरा इंवाल्व था खुद उन से उन में जाता था उनके पास जाता था सब कुछ था लेकिन ये हमारी सोच इतनी खराब है कि हम बस औरत को गलत बुरा घर तरह से गिराते हैं तो वहां सही थी और पर पतीक ने भी कहा कि वह अपने मतलब उनकी फैमली का उपीनियन ने कुछ नहीं कर सकते हैं पतीक भी है उद्धर उन यां कि अ से तो उन्हों नहीं करते हैं इसाप का यह आपका एक पैटरन सब जगह सारी लड़कियों पर चलाते रहते हो तो इसंसां कि बात तो तीक पहले तो चला गया तो फिर उसने नया से बोला कि मैं आपके बारे में बहुत सोच रहा था इस ताह से मैं अपनी बैटल्स लढ रहा था मुझ खोल खोल कर नहीं बोल सकता था तो ये बते भी बताई के मतलब वह इस तना से बात बते में और नहीं कर सकता था और चैबिए अधियन था यहां आदमी कभी घलत नहीं होता चाहे कुछ भी हो तो समझो इस बात को उनको समझाने की कोशिश की के मदब तुम इस दरा लड़कियों के साथ ना करो कोई लड़का हो जाती है और बुरी स से लड़की नूं को कोई कुछ नूत है जो बिलकुल और फिर हमने आगे देखा कि भाई राजीव जो है न वो उनका हो प्रतीक का मतलब वो खाने का लेकिं मुद्दे पर राशन मचा और वो खाना जो है ना राजीव का राजीव कह रहे थे कि मतलब इस तरह कम नहीं बनाओ कम नहीं पढ़ना चाहिए उस पर बैस चली थी निशान अपना बोल रहे थे और इस तरह से यह हमने देखा कि यह किचिन टास्क पे और इस तरह से निशान के कहना था कि सिस्टेमेटिक वे से काम ही नहीं होता रोटी भी बनती है चामल भी बनती है सब कुछ तो यह मुद्ध हमने देखा कि हुआ इशान ने कहा कि प्रतीक बत्तमीज बात कर रहा था उस टाइम पे जब वो फाइट हो रही थी और तेजा ने कहा कि करन को जो तुझे लाइक पिर करन और तेजा की बातें दिखा रहे हैं वो वही उनलों का आपस में डिसकेशन चलता रहता है वो उसको ही बताती रहती है कि तुम किस तरह के वो से एनलाइज करने में लगी है उसको ही कैसे वर्क करता है यह बंदा वो उसको ही बता रही है कि किस तरह का बंदा है वो जो ह नहीं थे पर उसने भी बोला करन ने भी अपना बोला कि भाई मेरा इंटेंशन नहीं था पर इंटरमी इंटरमीडियेट हो गया था तो मुझे क्यूट लगी फिर करश्टा लगा और इस तरह की बातें उनके बीच होने लगी खैर सलमान गार घर में एंटर हुए दिवाली व सुनता है हमें शमीता से कुछ नहीं है लेकिन मेकर इतने जादा बायज इतने जादा चीज़ें करें उन से शिकायत है शमीता तो एक कंटेस्टेंट है आप उन्हें लेकर आयो लेकिन आप इस तरह से कुले आम उनको इतना जादा फेवर इतना जादा वह करोगे तो डेफ मराथी बाते हैं इस तरहां से यह सब वह राकिश के साथ और फिर जो है ना कॉलर मतलब और कुछ कॉल करें सो कॉल ऑडियन्स हम सब जानते हैं वह कौन ओडियन्स है है और सबसे हैं सबसे पहले निशान के लिए आए प्रतीक को घलत पर भी सपोर्ट करते हैं और जैके साथ दोस्ती के बारे में भी कोशन हुआ जिस पे निशान ने बोला कि भाई वह मेरा जैनियन फ्रेंड है दुख सुक में साथ होता है साथ हूं मैं उसके और इस तरह की बात की करन ने करन से पूछा गया तो करन ने अपना बता है कि पहले मुझे यही लगता था कि यूज कर रहा कि ऐसा नहीं है कि हमेशा जो है ना करता है जब करन ने उसे पठका तक तब तो उसने नहीं जाके अपने दोस्त के लिए खड़ा हुआ था तो इस तरह की बात की पर हरवक्त परतिक के एकादत है उसने बताए कि हरवक्त मुद्दा बनाता है उसकी वज़ा से पूरा घर उ कहां जरूरत है बलने चाहिए बना उसको उसकी बैटल लड़ने देना चाहिए जो कि बहुत सही बात बोली निशान को उन्होंने बोली तो यह बिलकुल सही का पर तेजा से पूचा तेजा ने का हाँ नहीं वह स्ट्रॉंग है और वह तेजा क्या बात है मतलब तेजा ने संही बोला लोबह गिंचा के साथ नहीं भी मिलेगा तो वह गई गई गा मतलब ऑन्लम के साथ नहीं भी मिलेगा उसके ऐसदर पूंड पर। तो वह उसको support करता है मतलब निशान के लिए बोला इस तारह से उन लोग सबने बात की फिर जै के लिए बोला कि जैसे मतलब जै और दोनों ने बोला कि मतलब हमारी clarity है हम जादा टाइम उसके साथ ही उससे डिसकस करते हैं इससे और उसने का समझ रहा है एक दूसरे को गेम एनिवेज फिर जो ना विशाल के लिए कोशन आया कि वो लॉस्ट लास्ट वीक से लॉस्ट हैं जब से उनके साथ ऐसा हुआ है उनकी उनको बताया गया उनकी बातें खुलके आई इस वह उस्टन और फोकस हुँ सलमानं ने कोशन किया कि अतेứng आपने भर नहीं मिल रहा इस ताकि बात कुछ तेजा के लिए बोला ठाल उन्होंने तो वह हिल जाती है तो उन्होंने उस बात पर विदिध और आगे हैं आग लगा दिए आपने मतलब विसां से हांब विशालने का जादा आँ जो है ना वो करेंगे खेलेंगे सही करेंगे अपने को पर करन के लिए कोशन आया फिर करन से पूछा गया कि मितलब पहले वह भुंच देश रूण थे शुरू कि वीक में जैसे जो हम आरे ही कोशन थे जो हम ही बोल रहे थे कर फर्स वू रूब वीक में अच्छा गेम था फेर वो सो फो इसी तरह की बातें चीए और जो हे वही तेज़ा वाली बात सारी सारी वही बातें जो हमने की थी वह सब अपर आई हैं कि मतलब इधर बोलते हैं, फिर मा जाके सॉरी बोलते हैं, हम में नहीं, मतलब मैं या और भी जो आर्टिस्ट हैं, या रिविवियर्स हैं, या जो भी डिबेटर्स हैं, सबका एक इसी बात थी, तो वही बात को उन्होंने कोश्चन किया और उमर के वही टॉर्चर टास्क में उमर को सपोर्ट नहीं किया था उस पे कोश्चन किया गेम ढीला हो गया है शमीता ने उससे पूछा कि अगर फेर नहीं थे तो आपने बोला क्यूं नहीं मतलब करन से बोला पर निशान से पूछा कि क्यूं करन का गेम वीक हो गया पर निशान ने बोला कि वीक नहीं हुआ है पर वीक हुआ है खतम नहीं हुआ है उसका गेम मतलब चल रहा है नहा से पूछा कि वो चीजों को बैलन्स करने के चकर में अपना वजूत खो रहे हैं तो निहा ने कहा कि balance नहीं खो रहे हैं थोड़े clouded से हो गए हैं पीछे से mind clear है पर मुँपर नहीं वात कर बोलते हैं सलमान ने कहा mind का thought audience को दिखता है question क्या निहा ने कहा नहीं मुँझे बोलना भी जरूरी होता है जैसे कि हमने बोला था कि वह वहां क्या प्लान कर रहा है क्या सोच रहा है वह बोलेगा नहीं सही से आके लोगों के सामने तो वही गलत दिख रहा है तो वह उसको बूश करने की कोशिश की जो कि अच्छा है ठीक है किया उन्होंने उनका गेम है एक बड़ा आर्टिस्ट इस तरह से घराब गेम दिखे अच्छा नहीं लगता है जमानने का एक्सप्रेस चाहिए उन्होंने खाँ कि अगर थाउट एक्ष्ण में नहीं बदलता या बोलने में या करने में मतलब वह नहीं आता है अगर एक्सप्रेस करने में तो स्टैंड लेने में जो और्डियुन्स तक कैसे पहुँचेगा यह सब कुछ नहीं करेंगे एक्सप्रेस नहीं लेंगे अपना दिकाएंगे नहीं बोलेंगे नहीं तो कैसे और्डियन्स तक पहुचेगा और हर सीजन में दो चार ऐसे हैं जो विनर मैटीरियल लगते हैं शुरू में करन लगा पर अब नहीं लग रहे हैं इस तरह का बोला गया समझाने समझाया के आप से बहुत एक्सकों से चुक्थ हमने भी कहा था कि बड़े जादर ऑब अब्कितना आ दो नहीं करन टके आप जितना लगे चूशंस तो नहीं आती है जो उनके फैंस हैं डफिनेटली जो आर्टिस्ट हैं जो उनके वह एमजी हैं प्लेयर हैं तो उनको वह चीज मिलेगी और आगे पहुंचेंगे ही क्योंकि उनके साथ बिग बॉस हैं उनके साथ उनकी फैंडम हैं उनके साथ उनके आर्टिस फ्रेंड्स हैं सब लोग उनके साथ हैं इंडस्री उनके साथ है तो आगे तो जाएंगे ही जो छोटे लोग हैं उनके लिए सिर्फ फैंस होते हैं और कोई नहीं होता है सही बोला कि जब बाहर निकलो तो लोग कहते हैं करन को देख कर मज़ा आया मतलब ऐसा करो कि मज़ा आया तो जो बात सही बोली उन्होंने धिर विशाल से कोश्वन देवरीना ने जो बोला उस पे जो उनका रियक्षन आया था करने कि दे उनने नहीं कर रहा है इसे को दागरने की नहीं करें करें quickly र किया सब्सक्राइब की सकते कि तो उन्हें बहुत टैया है तो सिंसे बहुत सोरी बोला और मतलब्यूर्श सुने यह तैयार नहीं थी, तोई इसलिए उनको थोड़ा सा बुरा अलगा और वो जो उनको तीन लोगों की बारे में जो बात में बोला के भाई मैंने तो वो तीन लोगों को अलग को उसमें बोला तो इसलिए वो उनकी reasons पर हम सब discussion कर चुके हैँ वही सेम उनके कोशन्स थे और वही उनके जवाबात थे और सलमान खान ने बोला कि मेमान आये तो ऐसा नहीं करना चाहिए था जो कि उन्हें नहीं करना चाहिए था वरकत बिलकुल नहीं करनी चाहिए थी और आपके वह पैंट थी जो भी थी वो करके आपको पैंट कहाना चा लुए सुनते नहीं हैं सल्मान को कहा कि जब ढूसरों को ग्यान देते हैं तो इसका मतलब है वह कम है वो कोशन किए विशाल नहीं वह को हर बात पर इंकार ही कर रहे थे और सलमान खान ने उन्हें समझाए कि मतलब अगर ऐसा नहीं सोचते हैं तो फिर ऐसा दिखाओ भी नहीं ना तो वह चीज़ उनको समझाए फिर करन से कोशन किया गया कि शमीता को बोला था कि तेजु का मुह देखना तो इसलिए कि तेजु इस तरह की बात की आप टू-फेज देख रहे हो अच्छा नहीं लग रहा है शमीता ने का उसे तेजा चाहिए करन ने क्लियर किया और बोला शमीता फ्रेंट की तरह हैं और सलमान ने बोला आप क्लियर हो पर हम कंफ्यूज हैं मलब क्यूंकि आपको लग रहा है अपने प्राइब में तो उसने कहा कि करन क्लियर है अगर प्रॉब्लम नहीं होंगे तो शमीता के पास जाएंगे और तेजा तो उनकी फ्रेंड हैं इस ताहीं बोला पर फिर भी करन को पता नहीं क्यूं आइसा लगा कि निशान को जोगला थी बोल रहा है निशान यह नहीं बोल को जादा समझता है यानि जिससे प्रॉब्लम है आपको उसी से बात करनी परती दर जाके नहीं तो क्लियर चॉइस होने चाहिए यह सब समझाया है अब देखते हैं यह सारा तो करके आएं अपने लाएं इतना बड़ा पैसा देके तो अब उन लोगों को सिखाएंगे तो स्पून फीट तो करना ही पड़ेगा के भाई काम करो और ना तुम तो मारी नाग कटा रहे हो तो इस तरह से किया और तेजस्वी को भी फिर बोला जो करन से कहती हैं वो खुद भी वही सारे मुद्दे थे वही वह बाते थी जो लास्वीक हमने कही कि खुद भी वही कर रह इसन्तारी है और करती वही है जो करन कर रहे हैं दोनों सेम है Hello, निहल वसीन ने भी आके बुली Oke, ईसलिए है कि दोनों सेम ही है तो वह खोद भी करना चाहिये उमर की बुराई करते हो इस तहां की बात भी लेके आ तेजाने शाणाने चाया हर किसी से उनकी लड़ाई नहीं पर आप जो है ना समझते हो कि मैं सही हो जाती हो और मुझे अपनी स्पेस चाहिए तो इस तरह से बात हुई अपने आपको करेक्ट करती है तो अची बात है अगर वो अपने आपको करेक्ट करती है फिर अगले वी कुछ और बोलेंगे तो फिर कुछ और इनको तो इन लोगों को यह उपड़ लाना है तो इनको हेल्प करेंगे ही जैसे मैं बार-बार कह रही हूँ तो वो हो गा और आपको दिखेगा नेहा ने समझाया कि जो करन फिर वो नेहा ने उसको समझाने की कोशिश की क्योंकि तेजश भी समझ यह ति पर नेहा असे मतलब जो तो नेहा ने पतेजा को नहीं पसंदें शमीता से बत करें तो और जिसकी वज़ा से ये दोनों में भेड़ जाते ही है current needs to be himself उन्होंने कहा आपको किसे डनने की जरुवत नहीं है you are current kundra very nicely said शमीता ने कहा ये सब होने के बाद ये मुझे insecure बोल रही है मतलब शमीता अपने ही topic पहते कि देखो ये खुद ये कर रही है और मुझे insecure बोल लिए anyway सल्मान ने अच्छे कहा कि जिन से पूचा है ही नहीं उन लोगों पर बात लाई कि जिन लोगों से मतलब question नहीं आए क्यों question निशान से हुआ विशाल से हुआ करन से हुआ तेजा से हुआ तो इन लोगों से question हुए तो वह यहीं बोले कि अब तुम लोग सोच लो उनको तंग कर रहे हैं उनको बोले सोच हो कि तुमने तुम को क्यों नहीं question किया गया या तो तुम कुछ ऐसा कर नहीं रहे हो या तो तुम कुछ content ही नहीं दे रहे हो या तुम से कुछ यह उन्हें काफी इस तरह से बोल कर गए हैं कि मतलब यह चार लोग जो है कि दो चार जो है ना वह विनर कॉलिटी मैटर होते हैं वह विनर कॉलेटी मैटर यही है शमीता विशाल करन निशान और तेजा यह इस तरह से दिखाने की कोशिश करी गई है कि इिन में से विनर है बस तो अब यह भाइ टाइम है सारे other fandoms के लिए चाहे हो अधिक का हो चाहे वह अमर का हो चाहे वह अफसाना का हो Simba का हो किसी का भी हो वो जो एना उन लोगों के लिए यह हाय टाइम है बाई एक्षिन लो और उन लोगों के लिए अंदर भी हाई टाइम है कि तुम लोग भी कुछ एक्षिन लो वर ना इसी तरह तुम भी बाहर चले जाओगे जल तो पिर ये करनी कन्फूजन के रिएट कर रहा है ते जैसे मैंने बोल पिर तेजा ने कहा के करन बॉइफरेंड नहीं है अभी जान रहे हैं इस तांकी बाते हुई वो शमीता से बाते हो रही थी अपने को क्लियर कर रहे हैं और ये सारा इन लोगों का होई दिसकेशन चल रहा थ फिर सार भागया शेरी आएं और इतने टाइम के बाद मतलब तीस साल के बाद एक ही मतलब प्लैटपॉम पे एक ही स्टेज साथ खड़े और मेरे वैसे भागया शेरी तो बहुत पसंद है तो वो आए और अच्छा लगा वो महौल के रियेट किया गया जो उस टाइम पे थ जो है ना तुम लड़के हो वाले उस पे वो किया गए और भागया शेरी थोड़ा उनको तंग कर रही थी के मतलब गिर मत जाना वरना मुझे बाम लगाना पड़ेगा क्योंकि मूवी में तो वो गिर जाती है और सल्मान खान लगाता है बाम तो जैसे मैंने बहुत रिक्र जाता रहता था सल्मान के पार नहीं जाता था तो सल्मान उस तरह उन लोगों के अपनी छे चार बातें चली जो थोड़ा अच्छा लगा और अपने बेटे को लेकर आई थी वो उनकी मूवी आने वाली है कोई मिनाक्शी सुन्जरवर्शी संथिंग तो उसके प्रोमोशन के लिए आई थी फिर उन लोगों ने थोड़ा सल्मान खान और रायसी बाते भागया शीरी तीस साल के बात सामने हैं तो जरा उन्होंने पूछा आप लोगों का फेवरिट डायलोग जो कि उन्होंने वही बोला कि वो फ्रेंशिव वाला जो उनका डायलोग था कि दोस्ती कि में नो सॉरी नो थैंक्स और अंताक्षरी का टेस्ट जो उन्ताक्षरी मोवी में थी उस पर उन लोगों ने शिरू के दो तिन गाने गाया और सल्मान ने कर जो उनके बेटे को समझाया इस तरह कि उनकी बातें हुई और दिल दिवाना सॉंग पे जो है ना वही उसका हो किस बंदे को तो इस तरह निशान आया उन्होंने करन को बुलाया और जो कि उन्होंने डिप्लोमेटिक ली मतलब खिला उन्होंने वह वह चीज़ गलत करता है जब आपको है अपने वीरा से तो खुलके बोलो और कुलके बोलो कि इस से मैं इस आदत क्यों से दूर रखना तो वो थोड़े से उन्होंने ऐसे किया और फिर गले वले मिल गए दोनों तो जार डिप्लोमेटिक हो गए फिर तेजा ने कहा कि वो इशान से दूरी बनाएगी क्योंकि इशान ने मतलब उनको थोड़ा अपसेट किया है वो जो भी उनको आवाइड वाला और ये सब जो क सिम्बा ने में उनको कह रहे थे जिस तरह की बात है एक तो टास्क में लगना अलग है और एक परसनल चले जाना बलकुल अलग है उन पर बहुत परसनल अट्रैक किये गए थे आसिम को लेकर रहे नौल तो उस पर उन्होंने बोला कि और आर… वो उन से दूरी बनाके रखना चाहते हैं उन्होंने बोला सिम्बा unacceptable एक एक आसिनेशन करता है बात करो पर गर्मीना दिखाओ इस तरह का उन्होंके चला उन्होंने बोला 12,000 फीट दूर रहेंगे वो इस तरह से बात ही पे सिंबा ने का कि टास्क में इन में कोई अलगी इनसान आ जाता है मतलब वो भी उमर से ही दूर रहना चाते हैं वो ठीक है कि अग्रिसिव हो जाते हैं वर इसका मतलब यह नहीं है कि वो आपके परसनल पर जाता है और आपको किसी ने रायक नहीं देया उसकी परसनल पर जाएं उसकी फैमिली पर जाएं उसके प्रोफेशिनल पर जाएं ऐसक कुछ नहीं है तो उन्हों फेट 라न ने का कि वो नियासे दूरी बनाके रख़ेंगे क्योंकि वह भी अंदर आई हैं और उनको मतलब चड़ गई और उन्होंने बुले नहीं आने तो वही बात बुली कि वही पीछे बात नहीं करो मुह पर बात करो विशाल ने अफसाना से दूरी बनाई और फिर बात में उन्हें वह भी हक कहते हैं दोनों मतलब वही कर रहे हैं डिप्लोमेटिक खेल रहे हैं कि चीजें भी बोल रहे हैं और फिर उसके बात गले भी मिल रहे हैं शमीता ने तेजा को कहा कि यह ऑफन हो जाती है जब कैप्ट सब्सक्राइब और इशान ने बहुत जादा बत्तमीजी मतलब इशान आया उन्हें तो काफी बत्तमीजी से महाँ शुरू किया पतिक को आ यह वो और पतिक ने कहा कि और उसको बोलने कि मैं तुझे तो बराबर ही बैटा है तो इस तरह से प्रतिक थोड़ा चिल उसमें ल इसका कोई opinion ही नहीं है और पतिक ने खेर बोला उसको लगा इशान को कि हम मुझसे दूरी बना के रखना चाहरा है पतिक ने उसे बोला नहीं आप इतने मुझे matter नहीं करते हो फिर उन्होंने नहा को बोला क्योंकि नहा जिस तरह से आई तो उन्हें फिजिकली तो हम मतलब है लेकिन हर तरीके से और वो इस तहां से दूरी उन्हों से बना के रखेंगे तो वो आएं और वो matter करती है और वो हट किया उन्होंने ये बात बोली और फिर जो है उमर से भी कहा तो उमर ने clear किया कि प्रति क्योंकि वो राशन को लेके जो उन लोगों की बात हो गई थी तो उमर ने clear किया प्रति के साथ और कहा अब ये बंदा अच्छा है अच्छा लगा और उसने बोला कि जब दूरी बनाने को यह नहीं नहीं दूरी नहीं रखेंगे उमर ने बोला और वो दोस्ती करेंगे उमर जो है ना जाद अच्छे हैं तो खैर जैने कहा कि वो उमर से दूरी मेंटेंड करेंगे और जैब बहुत लॉस्ट हो गए थे जो बात जो जैका ये मसला है वो एक दिल में रख लेते हैं उस बंदे ने सामने से जाके आपको क्लियर भी कर दिया कि आपके लिए था भी नहीं पर आप बिला वज़े उसमें घुसे जा रहे हैं कि आर्टिस भाद भी बिला वज़े उस बंदे पे चड़ें और इस तरह से तो मअ पे जो है ना जै ही गलत लग रहे थे और उमर बिलकुल सही बोल रहे थे अलब बिलकुल अपने स्टैंड करें थे वो समँझा रहे थे वो क्लिह कर रहे थे व बतार रहे थे कि अगर ये hero है तो मैं real hero हूँ क्योंकि मैं doctor हूँ और ये बात बिलकुल सही है हम और जैने बोला कि तुम और तुमारा भाई तो भाई टीवी पे ही बने हो इस तरह से बहुत ही over हो गया था और फिर विशाल भी उन पे चड़ गया पिर सिंबा भी उन पे चड़ गया उमर पे और उमर उन सब में जिस तरह से बात कर रहा था वो ही सही लग रहा था और वो ही शाइन भी हो रहा था जैने का कि तू और तेरा भाई जैसे मैंने बोला इस रेली लोग वेरी बैड तो बहुत ही बात में बोलो लड़ लो बैट आप आप आर्टिस्ट रो इतने बड़े आप लोग नाम हो उसके बात आप इस तरह से इतना जादा किसी मेमान के सामने हरकते करो दोड़न लोक नाइस तो उमर तो वैसे भी हीरो बन गया जैही गलत दिखा है और यहां कि कुछ जैको दिख गलत है क्यomie सोच ही गलत है वह बहूं सारी चीज में स्टेंड सही लेते हैं हैं मगर कहीं बहुतत बलक्त चले आते में करेंगे को को पूचें करने करें deutlich हैं पर यह लोग बाहर चलेगा। सानिया को नहा पसंद आई बोला सबको कि स्ट्रॉंग ऑपीनियन हैं यहां अची बात है यहां पर सबका ओव टिपलोमेटिक कोई लोग जैना वह बहुत डिपलोमेटिक यह निशान व विशाल के लिए ही ता तो बना ना चाहते हैं तो उनको करकने है, खेर, सल्मान ने वही बात तेजा से जाके पूछी, क्योंकि वह शमीता को जो पूछ रही थी उस बात कि वह आप सेट हो, तास्क को लेके, तो तेजा ने कहा कि वह दो खदम आगे जाती है, पर इस ता की बाते हो जाती है तो फिर वह चार खदम पीछे च करण को आप से दूर रहना है, इस तरह से कोशन किया, माईशा को फिर माईशा को करशे को चृसल में बुलाया, कि वह जो हैं इविक्ट हो गई हैं, इस तरह उने से बुलना, कन्फेशन रूम से बाहर आ जाए, और आइशान भी रोया, मतलब वो प्रतीक से भी मिली, जयसे भी मिली जो जिससे उसकी बनती है और करन तेजाग ऐसे तो मिलती वो नहीं दिखी आप वैसे मिली होंगी लेकिन एपिसोड में नहीं दिखी और कल का प्रोमो तो बड़ा ही जबरदस्त है एक तक कपूर घर में आ रही है और वो मौकर्ट हटाने घर में आएंगी तो फिर य का अनना कनेक्शन पे रेल है या नहीं बात हुई और विशाल और शमीता में लड़ाई जिरू हो गई क्योंकि उन्होंने ना कहा कि मैं अभी इन दोनों की मानूंगी बात और मैं इन से वो नहीं करती है और सल्मान ने क्लियर किया कि किस कॉंटेक्स में विशाल ने विशा ने करन से पूचा कि आपको मतलब तेजा पसंद हैं इस तरह से मतलब अविशल अभी इन लोगों को देखाना है पैसा लगा है तो अविशली उनको ही एक साथ करने की कोशिश की जा रही है उनकी ही सारी स्टोरी शुरू से बनी वी है बस बीच में इस तरह से कर देते हैं क यह जो है ना हमारे आर्टिस या जिन के भी फेवरिट्स हैं वो जीट जाएंगे लेकिन सब कुछ पहले से फर्स डे से ही डिसाइड होता है किसने अक्चुली बनना है विनर तो अब यह सारा आज देखने मिला है देखते हैं आगे बदल जाए किसी के खिसमत यह सोच यही बड़े नाम है तो उनको लाके पैसा लगाते हैं तो वो डैफिनेटली चाहेंगे कि अच्छा गिम खेलें इनको इत्ता पैसा लगा के दे रहे हैं और यह आगे तक जाएं और फिर तो अपनी कोशिश बिग बस की लगी भी है उनको ही जिताने की जो बड़े नाम है और बाकी लोगों को मेनत करनी होगी अपने अपने फेवरिल्स को उमर तो अपनी जगा बनाते वे दिख रहे हैं फिर भी अब प्रतीक को भी अगर रहना है इस रेस में आगे तक तो उने भी कुछ चीजें अपने अंदर सही करनी होंगी जो उनकी परसनेल्टी है बहुत गेम को लेके जुनून है वो बहुत अच्छा है लेकिन कहीं कहीं थोड़ा लैक हो रहा है मैं बड़े नामों की बात नहीं कर रही हूं मैं बात कर रही हूं उमर में जो चीजे वो प्रतीक में थोड़ी कम है अधर वाइस दोनों ही बहुत सबरदस प्लेयर्स हैं तो अब आपको कैसी लगी आज की एपिसोड आप सब इन सारी बातों पर क्या कहना चाहते हैं यह एंट्रीज के बारे में यह नहा का घर कहां घर में आना प्रतीक और नहा करी जो कनवर्सेशन हुई है इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं यह जो सो कॉल्ड ओडियंस ने आके इन चारों को ही सिर्फ इतनी एहमियत दी इसके बारे में आप क्या कहना चाहरे हैं आपको कितना लग रहा है कि आगे बहुत सही होने वाले हैं करन हो तेजा हो शमीता हो विशाल हो निशान हो ये सब के गेम आगे कैसा होने वाला है कितनी हल्प मिली हैं इनको बहुत सारी ची हैं हर कोई कि सुनता है तो प्लीज छोड़ा करें अपने कमेंस थाकि उन्हें भी पता चले कि आप क्या बोल रहे हैं और क्या कहना चाहरे हैं तो एनीवेज देखते रहिए बिग बॉस लाइफ फीड वूर्ट सलेक्ट एपिसोड एवरी देवरी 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 एपिसोड and you're watching me on Glitz Vision USA